तो गाइस आज मैंने अपने आपको एक चैलेंज दिया है और वो वाला चैलेंज मैं आप सभी को देता हूँ। और वो चैलेंज कुछ इस प्रकार से है, आपको hive सर्वर के अंदर जाना है, सोलह में भाई साहब फाइनल पांच किल के साथ बिना Bed Defense किए विक्ट्री लेनी है, यानी कि Bed Defense तो बिल्कुल करना ही नहीं है। और ऊपर से भाई साहब ये वाले मैच में सिर्फ आठ ही बंदे आते हैं, जिसमें से आठ में आप होते हो, यानी कि बचे हुए सात बंदों में से पांच बंदों को फाइनल किल करना काफी ज्यादा हार्ड होता है। इसी कारण ये चैनल थोड़ा हार्ड है, लेकिन ठीक है यार, अपन करके दिखा देंगे यार। और क्या मतलब कि ये वाला जंप मुझसे होता नहीं है भाई, शुरू शुरू में हादसा हो गया, पता नहीं भाई चैलेंज कंप्लीट होगा कि नहीं होगा यार। खैर ऐसे मैं अपनी लूट वगैरह खत्म करके बाहर निकलता हूँ, तो भाई सामने वाला बंदा उठक बैठक करने लग गया, लेकिन तुम्हारे भाई को भाई ये हाई में बैंड नहीं होना है, इसके कारण मैं इस बंदे को मारने लगता हूँ और उस बंदे को चाटे मार मार के यहाँ पे ये हल्ले करके किल कर देता हूँ। उसके बाद उसके बेस पे जाने लगता हूँ यहाँ पे, तभी वो बंदा रिस्पॉन होता है और अंदर जाके भाई सब लूट वगैरह करने लगता है। अब यहाँ पे उसका बेड तोड़ा, ये बेड थोड़ा भाई टाइम लगता है और ये बंदा आ गया सोड लेके, लेकिन तुम्हारे भाई ने उसको कोम पे चढ़ा के किल कर दिया। उसके बाद यहाँ पे बचा कुचा हुआ आयरन उठाता हूँ मैं, जो कि भाई एक बार भी वूल नहीं ले सकता था, तो फिर मुझे अपने बेस पे जाके लूट करनी पड़ी। फिर उसके बाद मैं आ गया ये वाले बेस पे। अब उसका बंदा जो है सामने था बिल्कुल, और वो मेरे को देख रहा था यार। अब यहाँ पे मैं ऊपर की तरफ जाता हूँ और ऐसे उसके ऊपर छलांग लगा के उसको चाटे मारने लगता हूँ। अब उसके पास आयरन की सोट थी और आयरन का आर्मर था, और मेरे पास आयरन का आर्मर तो था लेकिन स्टोन की सोट थी, लेकिन फिर भी भाई साहब तुम्हारे भाई ने इस बंदे को चाटे मार मार के पूरा किल कर दिया। और अब उसके आयरन की स्वॉर्ड होगी मेरी, और यह बंदा भाई साहब यहाँ पे फिर से रिस्पॉन हो उससे पहले भाई उसके बेस पे चला जाता हूँ मैं। अबे भाई ये मेरे पास तो पिकेक्स है नहीं यार, डायमंड लेने पड़ेंगे यार। मैंने डायमंड तो लिए थे लेकिन हाँ भाई सात डायमंड तो इतने तो काफी है। तो ऐसे मैं इस बंदे के बेस पे फिर से जाता हूँ, तभी वो बंदा भाई अंदर से स्वॉर्ड वगैरह उठा के लेके आ जाता है और मेरे साथ फाइट करने लगता है। अब हम दोनों के बीच आधा भाई होते हैं और ये बंदा एप्पल खाने लग गया। अबे तू पागल है क्या भाई, फाइट के बीच में एप्पल कौन खाता है बे, बड़ा गांडू बंदा है यार ये तो। अब भाई साहब इसके पास आ गई स्टोन की स्वॉर्ड, लेकिन ये क्या कर पाएगा यार, मैंने इसको बिल्कुल आराम से किल कर दिया। ये ले। अब यहाँ पे भाई मेरे को जल्दी जल्दी पिकेक्स लेनी पड़ेगी। ये अबे भाई छी ये क्या हो रहा है यार, ये पिकेक्स आ गई और ये बंदा रिस्पॉन हो गया। भाई मेरे को बेड तोड़ना पड़ेगा। ये ये टूट गया बेड उसका और उसने अपनी स्वॉर्ड भी उठा ली। क्यों कहाँ मार पाएगा मेरे को, ओ भैंस की भाई हेल्थ ठीक है, ओ इसकी भैंस के टाइम भाई मेरी हेल्थ आधे तक थी और भाई उसके पता नहीं यार, हाँ मतलब कैसे शॉट पड़ गया।
हो जाता है यार, कभी कभार हो जाता है मतलब।
खैर ये वाले बेस पे मैं फिर से आ जाता हूँ और वो बंदा भाई अंदर लूट वगैरह कर रहा था। उसके बाद वो यहाँ पे बाहर निकलता है तो मैं उसके ऊपर टूट पड़ता हूँ, तभी वो बंदा यहाँ से भागने लगता है। अबे कर क्या रहा है ये, अबे कहाँ जा रहा है, अबे भगोड़े भाई फाइट करना तू। मुझे लगता है अब तक भाई की हेल्थ नहीं है। ये देखो भाई आधे हार्ट तक था ये। अबे तू कहाँ जाएगा, भाग के चल निकल साले वर्ल्ड में जा। वो तो लास्ट टाइम थोड़ा बहुत तुक्का लग गया था, लेकिन हर बार ही थोड़ा सा तुक्का लगता है भाई।
खैर उसके बाद मैं ग्रीन का बेस तोड़ के यहाँ पे मिड में आया डायमंड जनरेटर पे, तभी भाई ये ग्रीन का यहाँ पे ब्रिज दिखा, तभी मैं मिड में गया, तभी वो वाला बंदा मुझे दिख गया जो कि भाई ये ऑरेंज वाले के नहीं भाई ये कौन सा बेस है, पिंकी बुक के बेस पे जा रहा था ये, पता नहीं भाई ये कौन सा रंग यार, मेरे को तो डार्क पिंक लग रहा है ये, भाई दिमाग खराब हो गया भाई मेरा, ये रंग रंग मेरे को समझ में नहीं आते। खैर भाई ये बंदा अंदर लूट वगैरह कर रहा था, अभी बाहर निकला, उसको पता नहीं कि भाई मैं उसके पीछे आ गया। अब इसके पिछड़ा में एक तो लात मार के उसको नीचे फेंक दिया। भाई ये बंदा तो फ्री फंड में उड़ गया यार, भाई मुझे तो ये सही में फ्री किल लगा यार। अब यहाँ पे लास्ट वाला बंदा ऑरेंज का बचा हुआ था, तो भाई मैं उसके ब्रिज से उसी के बेस पर जाने लगता हूँ और यहाँ पे भाई मेरे को एक मिनी हार्ट अटैक लगता है। अब यहाँ पे मैं जा रहा था तभी सामने देखो भाई ये बंदा डायमंड आर्मर में आ गया और, और मैं तो भाई सब ठहरा आयरन आर्मर में और प्लस आयरन की स्वॉर्ड लेके, तो भाई मेरी फट जाती है। तो ऐसे मैं भगने लगता हूँ मिड में। अब मिड से एमरल्ड कलेक्ट करके उससे डायमंड की स्वॉर्ड और डायमंड का आर्मर ले लिया। उसके बाद रश कर दिया ये ऑरेंज के बेस पे। अब वो वाला बंदा भी मेरे पे रश कर रहा था, लेकिन वो रास्ते में नीचे गिर जाता है। तो यहाँ से रिस्पॉन होके वो थोड़ी बहुत लूट कर रहा था, लेकिन भाई उसके पास तो यहाँ पे ये वुडन की स्वॉर्ड, जिससे वो बंदा मेरा कुछ नहीं उखाड़ पाता यार। अब यहाँ पे उसको मैं चाटे पे चाटे मारने लगता हूँ और भाई इसने यहाँ पे तीन तीन वो तीरंदाज वाले लगा रखे थे भाई। आई I mean mean, ये ऑटो, ये भाई क्या बोलते हैं इसको, इसका नाम भूल गया, ये देख रहे हो तुम ये, हाँ भाई यही, ये तीन तीन लगा रखे थे और भाई ये बारी बारी मेरे को मारे जा रहे हैं यार, मेरे को इतना डिस्टर्ब हो रहा है इन लोगों से, मैं क्या बताऊँ यार, तुम लोग फील नहीं कर सकते यार जो मैं फील कर रहा था भाई। ऐसा लग रहा था कि भाई नादान बच्चा हूँ, मेरे को चाटे मार रहे हैं चारों तरफ से। और भाई ये ऑटो बहुत थ्रोअर से ना भाई बच के भी रहना पड़ता है, क्योंकि ये कभी कभार ऐसे शॉट मार देते हैं कि भाई अनएक्सपेक्टेड होता है यार, आदमी नीचे गिर जाता है वर्ल्ड में। अब वो बंदा वर्ल्ड में गिर गया था तो यहाँ पे एप्पल खा रहा तभी वो बंदा रिस्पॉन हो गया। अब भाई यहाँ पे बंदा मेरे को चाटे मारने लग गया और भाई क्या ही होगा यार, डायमंड का आर्मर है मेरे पास, ऊपर से एप्पल खा रखा है मैंने, तो भाई इनडायरेक्टली यही बंदा पिट रहा था मेरे से। लेकिन ये इस भाई साहब ये क्रॉस बो लगा रखा है ना भाई, ये ऑटोमेटिक से भाई क्या कहते हैं इसको, मेरे को कमेंट करके बता देना। खैर ये वाले बंदे से भाई मेरी फाइट काफी ज्यादा लंबी चलती है, तो मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। भाई फाइनली इतने टाइम बाद मैं एक मशीन को तोड़ पाया। अभी ये बंदा जो है यहाँ पे आता है और मेरे को मारने लगता है। अब इसकी हेल्थ भाई साहब इतनी ज्यादा कम है और भाई ये मारना आ रहा है, तू जाना भाई इधर से भाग। अब इसको खत्म करने के बाद फिर से ये मशीनें तोड़ने में लग जाता हूँ, तभी वो बंदा फिर से रिस्पॉन होता है और फिर से भाई साहब वही सब कुछ आता है, तो मैं फिर से फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ यार। तो फाइनली मैं यहाँ पे आखिरी वाली मशीन को भी तोड़ देता हूँ और ये बंदा ऐसे भागने की फिराक में था, जो कि भागते भागते यार वर्ल्ड में गिर जाता है। भाई मेरे को बुरा तो लगता है, लेकिन क्या करो यार, मेरे को हंसी भी बहुत आती है इस पे, क्योंकि ये है ही भाई ऐसा बंदा यार। मतलब भाई ये इतना अनोइंग करके भाई मेरा दिमाग खराब हो गया, भाई मेरा सिर दुखने लग गया था अभी। अब यहाँ पे ये बंदा फिर से रिस्पॉन हुआ, अब ये ट्रिक लगाता है भाई, जो कि अस्सी प्रतिशत तक काम भी कर गई थी यार। ये देखो मैं वर्ल्ड में गिरते गिरते बचा हूँ यार।
अब इसकी भैंस की इसकी खैर नहीं। अबे तू कर क्या लगा है, चल निकल साले नूबड़े, साले टट्टी गई तो तू भाग यहाँ से। इतने टाइम से दिमाग खराब कर रखा है, एक तो मैं चैलेंज कर रहा हूँ और ऐसे ऐसे बंदे आ रहे भाई सब अनोइंग गई के। अब यहाँ पे उसको किल किया, अब मशीनें थी नहीं तो बिल्कुल आराम से उसका बेड तोड़ सकता हूँ। ये बेड तोड़ा उसका, तभी वो बंदा रिस्पॉन होकर मेरे पीछे चला गया और यहाँ पे उसने अपनी मृत्यु स्वीकार कर ली भाई। ये देख रहे हो तुम, कोने में आके खड़ा हो गया, बोला मेरे को मार दो, और मैंने उसको किल भी कर दिया भाई। सही में अब तक भाई हार्डेस्ट जो Bed Defense लगा है ना भाई, मुझे यही लगा है यार। अब चार ही फाइनल के लिए हुए हैं मेरे, जिसके कारण ये चैलेंज पूरा नहीं होता यार। लेकिन तुम्हारे भाई के पास एक और गेम प्ले है जिसमें ये चैलेंज मैंने कंप्लीट किया है, जो है ये वाला मैच, यानी कि दूसरा वाला मैच यार। अब ये लास्ट वाला मैच भी है और काफी ज्यादा अमेजिंग भी होने वाला है यार, तो लास्ट तक जरूर से देखना। अब भाई ये वाला मैच कुछ ज्यादा ही डार्क नहीं लग रहा है यार मेरे फ्यूचर की तरह। आई I mean mean, ये वाला मैप थोड़ा नाइट पे बेस्ड है ना, इसलिए अब दिन में रखा होता भाई थोड़ा अच्छा लगता है यार। अब ऐसे मैं सोलह वूल लेके मिड में चला गया डायमंड लेने के लिए, और ये बगल के बेस वाला बंदा भी यहीं पे आ रहा था। और यहाँ पे देखना मेरे साथ क्या सीन होता है, दो वूल थे भाई यहाँ पे मैंने लगा दिए और भाई यहाँ पे मिड में पहुंच भी गया मैं। अभी ऑरेंज वाला बंदा ना आ पाए उसके लिए मैं तोड़ने लग गया था, वो बंदा छलांग लगाता है और मैंने उसको चाटा मार के नीचे फेंक दिया। अब यहाँ पे डायमंड उठाए और अपने बेस पे जाने लग गया। और भाई बस ये छलांग लग जाए मेरे से, ये थोड़ा पीछे और जाना पड़ेगा। ये गया, ये कूदा और ये पहुंच गया भाई साहब सात करोड़। भाई साहब सात करोड़ जीता हूँ मैं, इतनी खुशी हो गई मेरे को भाई ये दो डायमंड लेके। पता नहीं भाई ये ओवर एक्टिंग क्यों कर रहा हूँ मैं, लेकिन कर रहा हूँ मैं। फिर उसके बाद ये ऑरेंज वाले बेस पे रश कर दिया और ऑरेंज वाला बंदा भाई साहब नशे में हो गया था यार। ये देखो तुम, मतलब कुछ हिल डुल नहीं रहा है, एक जगह पे खड़ा है, तो इसको मैं चाटे मारने लग गया और उसको वर्ड में गिरा दिया। अब यहाँ से मैं फिर से लूट वगैरह करता हूँ। भाई चार आयरन में मैं क्या ही लूट करूंगा यार, एक बार भी वूल नहीं आएगी मेरे पास तो। अब उसके बाद मैंने व्हाइट के बेस पर रश कर दिया और वो बंदा Bed Defense कर रहा था यार। अब उसका Bed Defense इतना कमजोर था कि दो सेकंड में मैंने उसका बेड भी तोड़ दिया और ये लोंडे को भी तोड़ने लग गया मैं। अब उसके पास था चेन मेल का आर्मर, तुम्हारे भाई के पास नहीं है लेकिन ठीक है यार, तुम्हारा भाई प्रो है उतना ही काफी है। अब यहाँ पे उसको किल कर दिया और उसका चेन मेल का आर्मर हो गया मेरा। I mean ये देखो, ये हेलमेट, ये चेस्ट प्लेट और ये चड्डा और भाई नाइकी के जूते किधर गए भाई? अबे ये क्या है भाई साहब, ये जूते ही गायब कर दिए यार ये हाई वालों ने, ये क्या ग्लिच है। फिर यहाँ पे मैं थोड़ी बहुत लूट वगैरह करके जाने लगता हूँ, तभी भाई साहब वो नाइकी के जूते मेरे इन्वेंट्री में आ गए। भाई मेरे को इतनी खुशी हुई, मैं क्या ही बताऊँ यार, पूरा चेनमेल का आर्मर मेरे को फ्री में मिल गया। अब उसके बाद आ गया मैं येलो के बेस पे। अब येलो ने काफी अच्छा Bed Defense कर रखा था और ये अंधेरे के कारण भाई मेरे आंखों में मोतियाबिंद हो गया था भाई, मेरे को कुछ दिख नहीं रहा था यहाँ पे। I mean इतना अंधेरा है कि मैं कुछ अच्छे से देख ही नहीं पा रहा। अब ये बंदा नीचे था तो मैं साइड से गया और इस बंदे को चाटे मारने लग गया और ये बंदे को भाई साहब चाटों का इतना कॉम्बो चढ़ाया कि ये बंदा यहाँ पे किल हो जाता है और मैं उसका Bed Defense तोड़ के उसका बेड आराम से तोड़ देता हूँ और थोड़ी बहुत छुपने की ट्राई करता हूँ, लेकिन वो बंदा रिस्पॉन हो जाता है और यहाँ पे उसके पास स्वॉर्ड भी आ जाती है जो कि भाई मैं उठाना भूल गया था यार। ये गलतियां होती है ना भाई, वो भारी पड़ती है कभी कभार, लेकिन इस बार ही नहीं पड़ती। मैंने उसको आराम से किल कर दिया और फिर यहाँ पे मैं थोड़ी बहुत लूट वगैरह करने लग गया।
अब मिड में एमरल्ड वगैरह कलेक्ट करते करते सामने मुझे एक बंदे का बेस दिखता है, तो मैं वहाँ पे जाने लगता हूँ। तभी वो बंदा भी मिड में आ रहा था और वो बंदा मेरे को डायमंड से मारने लगता है। भाई ये बंदा कितना गरीब है यार, एक स्वॉर्ड लेने के पैसे नहीं है। I mean sword लेने के लिए डायमंड तो है लेकिन खरीद नहीं पाएगा बेचारा। तब तक तो मैं उसको किल कर दूंगा। ये उसको किल कर दिया। उसके बाद उसके बेस पे जाके उसका बेड भी तोड़ दिया। अब ये भी चैलेंज कर रहा है क्या भाई? सॉरी अगर तू चैलेंज कर रहा है तो मैंने तेरा चैलेंज फ्लॉप कर दिया है। और भाई तो अब अपने रूम में जाके रजाई ओढ़ के सो जा। ये ले भाई इसको किल कर दिया मैंने। और पता नहीं भाई ये ये ले क्यों करता हूँ यार, मेरे को अच्छा लगता है यार, बहुत अच्छा लगता है मेरे को। उसका मीम तो काफी ज्यादा खतरनाक है। खैर उसके बाद मैं मिड में फिर से एमरल्ड लेने आता हूँ, तभी मुझे यहाँ पे मिड में एक और बंदा दिख जाता है जो कि कोई और ही था और वो भी एमरल्ड वगैरह कलेक्ट कर रहा था, यानी कि वो मेरे एमरल्ड ले रहा था। तेरी भैंस के डांग तो मेरे एमरल्ड ले रहा है, तेरे को दिख नहीं रहा क्या मेरे पास डायमंड की स्वॉर्ड है? अरे मैं भी ना भाई, ये अंधेरा है, उसको बेचारे को दिखे कहाँ होगा। अब यहाँ पे मैंने उसको किल कर दिया, तभी उसको पता चला होगा कि भाई ये तो डायमंड स्वॉर्ड वाला बंदा है। और ये क्या देख रहा हूँ भाई, अब तक भाई इन दोनों ने एक दूसरे का बेड ही नहीं तोड़ा। ये तो मेरे लिए काफी अच्छी बात हो गई भाई, चैलेंज कंप्लीट हो सकता है यार मेरा। अब मैं ग्रीन के बेस पे आता हूँ, यहाँ पे छुप के उसका बेड तोड़ने लगता हूँ और वो बंदा यहाँ अपने अपने बेस पे नहीं था तो वो तो अच्छी बात थी ना। अब उसका बेड तोड़ा मैंने और अभी उसको किल करूंगा तो मेरे को आखिरी किल मिलेगा ना। अब ये वाले बंदे का भी बेड तोड़ना पड़ेगा यार मेरे को। अब ये भाई स्काई ब्लू टाइप के बंदे का बेड तोड़ दिया। अब वो बंदा मिड में गया था जो कि भाई सामने जा रहा और वो बंदा नीचे गिर गया। अबे क्या बंदा है भाई, मेरे को आखिरी किल मिलेगा क्या भाई साहब? चैलेंज कंप्लीट कैसे होगा भाई? अब ये आखिरी वाला बंदा इधर सामने ही दिख गया मेरे को और भाई मैं उसी की तरफ जा रहा हूँ और अब इसको मार के भाई सब देखते हैं यार कितने किल हुए फाइनल। अब ये बंदा मेरे को क्या ही मार पाएगा यार, मेरे पास है चैनल का आर्मर प्लस डायमंड की स्वॉर्ड है और अबे ये ले, ये आ गया नीचे। अबे नीचे नहीं आया है, ये क्या बात हो गई भाई, एक वेक तो नहीं लगा क्या आया, इसको मछला मारना पड़ेगा। ये ले मछला, ये ले मछला। अबे भाई, अबे वो पंद्रह ब्लॉक दूर जाता है, ये तो हिला भी नहीं भाई। ये इंटरपल मार के गया, मैं इसको नीचे गिराया और मेरी हेल्थ चली गई लेकिन इसकी हेल्थ नहीं गई। अबे क्या पागल बंदा है यार, ये hive का क्या ग्लिच है भाई, ये ग्लिच है कि ब-, ब-, भाई मैं ही नुबड़ा हूँ यार। अबे जी भाई मेरे को भागने दो यार, वो भैंस के डांग में हाफ आर्ट में बच गया मैं, अब इसको नीचे करूंगा ये। अबे क्या है भाई, ये उसको मछली का चाटा मारा तो उसको नोक बैक के नहीं मिला यार, वो डायरेक्ट वर्ल्ड में जाना चाहिए था, लेकिन अभी क्या कर सकता हूँ यार, मेरा बेड बच गया। देख रहे हो अब तक मैंने Bed Defense नहीं किया है और अच्छी बात यह है कि मेरा अब तक बेड टूटा भी नहीं है। खैर भाई साहब, तुम्हारे Stevo भाई के जीवन में कोई हादसा, कोई ग्लिच हो ही ना, ऐसा बन ही नहीं सकता यार। ये देखो भाई, मेरा जंप का बटन छोटू हो गया भाई, भाई मेरा दिमाग खराब हो गया ये देख के। ये हो क्या रहा भाई मेरे गेम में। अब यहाँ मैंने ठीक करने की ट्राई की, ये सेटिंग में गया मैं, ये यहाँ से सेटिंग में घुसा मैं और यहाँ पे टच में गया, लेकिन मैं कंट्रोल ठीक ही नहीं कर पाया। अब यहाँ से मैं फिर से बाहर निकलता हूँ और भाई ये छोटू बटन में ही काम चलाऊँ करके भाई सब ये मैं जाने लग गया, ये जंप लगाया और वो बंदा सामने आ गया। अब भाई मैं यहाँ पे पूरा टूट चुका था कि मेरा गेम तो गया, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ इस बंदे को एक गोटा मारता हूँ, उसके बाद वो उठाता हूँ और उसको एक चाटा मारता हूँ।
अब भाई यहाँ पे तुक्का कह लो कि लक कह लो, मेरी बो जो है उसके एमरल्ड में लगते हो और वो बंदा आधे रास्ते में ही वॉइड में गिर जाता है, जो कि स्लोमो में देखने में पता चलता है यार। अब ये बंदे का भाई साहब क्या ही लक खराब था और मेरे पांच फाइनल के लिए भी हो गए यार, और ये वाला चैलेंज भी कंप्लीट हो गया। खैर भाई ये वाला चैलेंज मैंने आप लोगों को भी दिया था, तो कौन कौन कंप्लीट करता है और उसकी वीडियो कौन अपलोड करता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो गाइस यार ये वाली वीडियो तुम्हें अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching this video, bye bye.